विश्वं दर्पण दृश्यमान नगरी तुल्यं यान्तर्गतं पश्यनात्मनि मायः बहिर्वोद्भूतं यथा निद्रया या साक्षात् कुरुते प्रबोध समये स्वात्मानमेवाद्वयं तस्मै श्री गुरुमूर्तये नमः। इदं श्री दक्षिणामूर्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। ओम। इस वीडियो में कौन सा श्लोक चल रहा था? अठारहवें अध्याय का छाछठवां श्लोक चल रहा था, पूरा नहीं हुआ था, उसका अर्थ बता रहे थे क्या? सर्वधर्मान परित्यज मामेकम शरणम ब्रज, अहम त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षस्यामि मा शुच। ये चल रहा था, ठीक है। तो यहां हमने बताया था कि माम अपरोक्षम प्रत्यक चैतन्यम था। यहां ब्रज का अर्थ क्या होता? ब्रज बोले कि ब्रज माने जानी है, जानो, ब्रज गतो माने गमन, गमन ज्ञान मोक्ष हेतु। जैसा शरण होता है वैसे ही शरणागति होती है। जब आत्मा ही शरण में है तो वहां शरणत्वेन आत्मा का आत्मा का ज्ञान ही गमन है। अच्छा महाराज, यदि धर्म छोड़ दिया और कहीं पाप लग पाप में लग गए तो बोले कि अब तुम मत सोचो, अहमत्वेन अविभक्ता ज्ञाता अहम, तुम्हारे अहम के रूप से ज्ञान होकर मैं सर्व पापेभ्यः, ठीक है, त्वाम मोक्षस्यामि, सब पापों का मूल कर्तापन, भोक्तापन, संसारीपन, परछिन्न परछिन्नपन, सर्व पापमयी अविद्या, सर्व पापमयी माया, सर्व पापमयो भ्रमा, भ्रम ही संपूर्ण पाप का आधार है, इन सबसे मुक्त कर दूंगा। कैसे? कि मैं तुम्हारे अहम के रूप में प्रकट हो जाऊंगा और तुम्हें अविद्या और अविद्या के कार्य से छुड़ा दूंगा। मोक्षस्यास मोक्षस्यास्मि है ना, मोक्षस्यामी कर दूंगा, ठीक है। अतएव किस लिए? इसलिए शोक मत करो, शोकम मां कारसी ही। हम्म? तो एक बार क्या हुआ, स्वामी अखंडानंद जी एक महात्मा के दर्शन करने गए, उनकी कुटिया के द्वार पर एक श्लोक लिखा हुआ था। कहाँ था ये तो उनको याद नहीं आ रहा, लेकिन बचपन में वो श्लोक उनको याद था। अभी शार्दूल विक्रीडित या इस प्रकार ऐसे कुछ याद है, दो चार बार सुनना पड़ता है, लेकिन अनुष्टुप छंद यदि एक बार गौर से सुन ले, वो बोलते थे तो उनको याद हो जाता था। उन महात्मा के दरवाजे पर एक श्लोक लिखा हुआ था, उसमें शायद ये लिखा था, सर्वा गीता मयाधीता तत्व प्राप्तिम विनिश्चिता सर्वधर्म परित्यागी सर्व पापे प्रमुच्यते।
स्वामी अखंडानंद जी सोचने लगे, सारी गीता मैंने पढ़ी है और इस निश्चय पर पहुंचा हूं कि जो सर्वधर्म का परित्याग कर देता है वो सब पापों से मुक्त हो जाता है। असल में जहां धर्म रहेगा वहां अधर्म भी रहेगा। स्वयं गीता कहती है क्या, क्या सर्वारंभ ही दोषेण, नहीं बोला। धर्म और अधर्म द्वंद्व हैं, ये रात और दिन के समान जोड़ीदार हैं, इसलिए जब छूटते हैं तब अकर्तत्व, अभोक्तृत्व, असंसारा, अस, असंसारित्व, अपरछिन्नत्व के ज्ञान से धर्माधर्म दोनों बाधित हो जाते हैं। और जब रहते हैं तब दोनों रहते ही हैं। इनके रहते जो अपने को धर्मात्मा मानते हैं और ये मानते हैं कि हमारे धर्म में कोई त्रुटि नहीं है, हम बहुत बड़े धर्मात्मा हैं, वे मूर्ख हैं। अब जो ये कहते हैं कि हमारे जीवन में तो पाप ही पाप है, पुण्य पुण्य है ही नहीं, वे भी वे भी ठीक नहीं कहते। यदि उनके जीवन में पुण्य ना होता तो उन्हें पाप मालूम ही ना पड़ता ना। बिना पुण्य हुए पाप का ज्ञान होता ही नहीं और बिना पाप हुए पुण्य रहता ही नहीं, इसलिए दोनों साथ साथ पैदा होते हैं, अर्थात साथ साथ रहते हैं, साथ साथ जाते हैं, तब जाते हैं, परमात्मा का ज्ञान होता है। धर्म क्या है? धर्म कुछ कर्म कार्य, कुछ धर्म क्या होते हैं? कार्यात्मक होते हैं, जिनको हम करते हैं, दान किया, एकादशी, परोपकार, ये धर्म हुआ, हमारा बनाया हुआ धर्म है। एक कारण धर्म है जो हमें धारण करता है, ध्रियते पुण्य दानादि रूपेण इति धर्मा। तो धर्म की दो व्युत्पत्तियां हो गई, कारण धर्म और कार्य धर्म। तो, तो जो सर्वधर्मान का अर्थ है कार्यनिष्ठ धर्म तो उत्पाद्य है, और कारणनिष्ठ धर्म जो स्वभाव से प्रकृति से द्वारा प्राप्त है, इन दोनों का परित्याग करके स्वरूप के ज्ञान से एक कर दो और मामेकम शरणम ब्रज, मेरे स्वरूप में आकर बैठ जाओ, ठीक है। इसके बाद अहम त्वा सर्वापे सर्वा पापेभ्यो मोक्षस मोक्षयिष्यामि ही, मुक्ति के लिए तुम फिक्र मत करो, छोड़ दो मुक्ति की फिक्र। हम्म? किसी को भोग चाहिए, किसी को मोक्ष चाहिए, लेकिन जिसे भोग मोक्ष दोनों नहीं चाहिए वो तो विरला है, विरला। जिसे ना भोग चाहिए ना मोक्ष चाहिए वो तो मुमुक्षुत्व से भी व्यतिक्रांत हो गया। इसलिए माँ शुचः शोकम माँ कार्षि, शोक मत करो अर्जुन। अब देखो भगवान ने कहा, देखो अर्जुन मैं बड़ी गूढ़ बात तुम्हें बताई है, है नहीं? <laughs> नहीं बताई है। तो अब प्रश्न है, गीता का प्रारंभ कहां से हुआ था? अशोच्यानाम शोचस्तम से हुआ और उसकी समाप्ति सर्वधर्मान परित्यज्य से हुई है। इसका उपक्रम तो ज्ञान से हुआ और उपसंहार भक्ति में किया गया। इसका क्या कारण है, यह प्रश्न है। इसका उत्तर क्या है? भगवान अर्जुन को उपदेश करते रहे, अर्जुन सुनता रहा। इससे भगवान को यह संदेह हुआ कि भाई अर्जुन को ज्ञान हुआ या नहीं। इसी से उस उन्होंने कहा यदि तुझे ज्ञान हो गया तब तो तेरे कल्याण में कोई संदेह नहीं है, और यदि नहीं हुआ तो तू मेरी शरण में आ जा, फिर भक्ति के द्वारा तुझे ज्ञान हो जाएगा। इस प्रकार ज्ञान का उपदेश करके भगवान ने उसका साधन बताया तथा इस शंका से मुक्त कर दिया कि युद्ध करने से तुझे कोई पाप लगेगा। धर्म क्या है? धर्म का कोई विशेष रूप नहीं है। शुभ कार्य धर्म कह सकते हो, इसी से कर्मफल का उपदेश किया है। यही सब धर्मों का त्याग, सर्वधर्म त्याग वही कर सकता है जो भगवान के शरणापन्न हो जाए। हम्म। अच्छा, एक चीज और है विचित्र, भगवान तो अंतर्यामी, क्या वे नहीं जानते कि अर्जुन को ज्ञान हुआ कि नहीं? ये प्रश्न <laughs> हो सकता है। इसका उत्तर है भगवान तो अंतर्यामी है, परंतु जो बोधवान, परंतु जो बोधवान के अंतःकरण ही नहीं होता तब जानेंगे क्या है? बोधवान तो अंतःकरण से ही अलग हो गया तो भगवान कैसे जानेंगे, है नहीं? इस श्लोक में शरणागति की प्रधानता और धर्मों की गौड़ता, क्योंकि धर्म का सर्वथा त्याग तो हो ही नहीं सकता। अतः शास्त्रकार का शास्त्रकार का आशय धर्मों का आश्रय छोड़ भगवान का आश्रय लो। अब गीता का उपदेश समाप्त करके ये बताते हैं कि श्रवण का अधिकारी कौन है। सड़सठवां श्लोक में श्रवण का अधिकारी बताते हैं कि कौन है श्रवण का अधिकारी। उन्होंने बोला इदम ते ना तपस्काय ना भक्ताय कदाचन ना चा शुश्रूयत श्रूषवे चा वाच्यम न चा माम योभ्यसूयति। हम्म? ये गुह ज्ञान तुम्हें किसी ऐसे पुरुष को कभी नहीं सुनाना चाहिए जो तपस्वी ना हो, भक्त ना हो, गुरु सेवा ना करता हो और मेरी निंदा न करता हो। ठीक है, मेरी निंदा करता हो, ऐसे व्यक्ति को नहीं सुनाना चाहिए। हैं? मतलब भगवान कहते जरा देख लेना, इंद्रियों का संयमी ना हो, धर्म पालन में थोड़ा कष्ट उठाने में समर्थ ना हो। मान लो कि एक दिन भोजन न मिला तो क्या है, एक दिन भूख सहने की सामर्थ्य नहीं है, ऐसे आदमी को ये ज्ञान नहीं पचता, उसको बताना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो फिर असामर्थ है, वो असमर्थ है के मार्ग में चला जाएगा, सबका जूठा नहीं खाने लगेगा। कहो कि इस श्लोक में भक्ति का वर्णन तो भगवान बोलते हैं, हैं क्या कि ना भक्ताय, अभक्त, अभक्त को ज्ञान नहीं बताना चाहिए। इसका अर्थ यह है कि भक्त इसका अधिकारी है, इसमें कोई भक्ति से बड़ी बात कही गई है नहीं है, यही तो मतलब है इसका। भक्त जो भक्त को बतानी चाहिए, हैं, बोले मत भक्त एतद विज्ञाय साधनम। हम्म? भगवान कहते हैं जो मेरा भक्त ना हो उसे नहीं बताना चाहिए, और जो सुश्रुषु सुश्रुषु न हो, अर्थात जिसके, जिसमें सुनने की या सेवा करने की इच्छा न हो, उसे भी नहीं बताना चाहिए। और नचा माम यो अभ्यसूयति, जो तत्वित पुरुष के चरित्र में दोष निकालता हो, है ना, जो ज्ञानी पुरुष के चरित्र में दोष निकालता हो उसे भी नहीं बताना चाहिए। अब तुम्हें चरित्र अगर सीखता हो, सीखना हो तो अपने पुरोहित से सीखो, पूजा, पूजा करना सीखना हो तो वैष्णव से पूछो, धारणा ध्यान करना हो तो समाधि सीखनी हो तो किसी योगी से सीखो। ये तो तत्व ज्ञान है भैया, तत्व ज्ञान स्वरूप ज्ञान है। ये तत्ववित पुरुष तो धर्म से, उपासना से, योग से सबसे निर्मुक्त होकर स्वच्छंद जीवन व्यतीत कर रहा है। यदि तुम्हें सीखना हो तो शौच, शौच से लौटने के बाद दस बार बायां और सात बार बायां दायां दोनों हाथ मटियाने की विधि सीखनी चाहिए। पुराने जमाने में साबुन तो होता नहीं था, पुराने जमाने में लोग मिट्टी से सात या नौ बार धोते थे। ये अपने बाप दादा से सीख लो, गुरु पुरोहित से सीख लो, इसके लिए किसी तत्वज्ञानी बेचारे को तकलीफ देने की जरूरत नहीं। यदि तुम्हें यही सीखना है कि ठाकुर जी को चंदन कैसे लगाना है, उनकी आरती कैसे की जाए, हैं, तो मतलब कैसे पाँव से, कैसे सात बार पाँव, पाँव के पास, टखने के पास, फिर सात बार अपने हृदय के पास आती जाती है, तो इसके लिए ब्रह्मवेत्ता को क्यों तकलीफ देते हो? भगवान कहते हैं नचा माम यो अभ्यसूयति, जो उस भगवान श्री कृष्ण के चरित्र में कहीं भी कलंक देखता है उसे ये ज्ञान न बताने का तात्पर्य क्या है कि कर्मनिष्ठा है। वो तो कर्मनिष्ठ भजनी गुणनिष्ठ को तत्वज्ञानी लोग तत्वज्ञान नहीं बताते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर तत्वज्ञान तो सबसे ऊपर है, ये समाधि ज्ञान नहीं है, योग ज्ञान नहीं है, उपासना ज्ञान नहीं है और धर्म ज्ञान नहीं है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण के चरित्र में कोई जाति का दोष निकाले, अरे ये तो, ये तो फलानी जाति का है, क्षत्रिय है, यादव है, कह दे ये तो चोर है, रसिया है, इस प्रकार जो दोष बुद्धि से उनके गुणों में, उनके स्वच्छंद चरित्र में, स्वच्छंद आचरण में दोष निकाले, वो ज्ञान का अधिकारी नहीं है। तत्वज्ञ का आचरण जो होता है वो किसी संप्रदाय विषय के आचरण से, मर्यादा से आबद्ध नहीं होता, वो तो स्वच्छंद सार्वभौम सार्वकालिक होता है। इसलिए भगवान कहना कि जिसे मुझ में दोष मालूम होता है, होता हो, उसे इस ज्ञान को मत बताना। हम्म, ठीक है, इसलिए उन्होंने बोला इसे मत बताना, इस ज्ञान को मत बताना, ठीक है। यानी अब इसके, इसमें आगे क्या है, चलिए, उपदेश तो करते समय सभी से सुनते हैं नहीं, लेकिन उपदेश को ग्रहण करने वाले केवल गुरुभक्त, गुरु सेवक या वैराग्यमान ही होते हैं। हम्म, ठीक है, इसीलिए वो गीता के ज्ञान का अधिकारी नहीं है, इसीलिए बोलते हैं। अथवा जो गुरुभक्त हो परंतु गुरु सेवा न करता हो, भगवान का भक्त हो परंतु भगवत भक्तों की सेवा न करता हो, उसे भी ये उपदेश न सुनाए। <clears throat> कोई तपस्वी और भक्त हो परंतु सुनने की इच्छा नहीं रखता, जिज्ञासु नहीं, तो भी ज्ञान न सुनाए। अंत में कहते हैं भले ही ऊपर के कहे हुए लोगों को सुना दे, किंतु जो भगवान भगवत भक्त और महापुरुषों की निंदा करता हो उसे कभी न सुनाए। अतः गीता सुनने के अधिकारी में चार लक्षण हुए। पहला, पहला तपस्वी, दूसरा भक्त, तीसरा गुरु भक्त या जिज्ञासु अर्थात सुनने की प्रबल इच्छा, चौथा असूया, असूया, असूया रहित अर्थात गुणों में दोष दृष्टि न करने वाला, पर निंदा से बचने वाला, जिसमें ये गुण हो उसी को इसका उपदेश करना चाहिए। इसके बाद अड़सठवां श्लोक क्या है? या इमं परमं गुह मद्भक्ते स्वमिधासिति भक्तिं मयि पराम कृत्वा मामे वैश्यत्य संशयः। हम्म, ठीक है, क्या बोला? जो मेरे इस अत्यंत गूढ़ रहस्य को मेरे भक्तों के प्रति कहेगा वो निश्चय ही मुझ में परम भक्ति प्राप्त करके मुझ, मुझे ही प्राप्त होगा। हम्म, ठीक है, यानी क्या हुआ? या इदम परमम गुहाम। असल में अर्जुन ये, अर्जुन ये कीर्तन है, ये है तो ये कीर्तन, पर उन भक्तों के बीच में ही इसका अभिधान करने वाला वर्णन करना है। ये बड़ी गुह वस्तु, बाजार में लुटाने वाली ये वस्तु नहीं है। इसका वर्णन तो जहां चार दीवाने भक्त इकट्ठा हो जाए वहां करो, ठीक है, कि वर्णन करने वाले को मेरी पराभक्ति मिलेगी, इसका एक कमीशन है, नहीं? <laughs> भगवान कहते हैं भक्तों के बीच में ही इस बात, ये बात बताने की है, और जो भक्तों को ये बात बताएगा उसके हृदय में पराभक्ति का उदय होगा, वो मेरे पास आएगा, उसके मन में कोई संशय नहीं रहेगा। अब आगे एक और कमीशन बताते हैं। <laughs> उनहत्तरवें श्लोक में भगवान एक कमीशन बताते हैं, एक, एक और कमीशन क्या है? हम्म, है सिक्सटी नाइन। नचा तस्मान मनुष्येषु कश्चिन में प्रियकृतमः भविता नचा में तस्मादन्य प्रियतरो भूय। हम्म? मनुष्य जाति में उससे बढ़कर मेरा प्रियकृतम नहीं है। प्रियकृतम माने सबसे बड़ा, सबसे बड़ा प्रियतम, सबसे प्रियकृत, फिर पहले प्रियकृत हुआ, फिर, फिर क्या हुआ प्रियकृतर, और उससे भी बड़ा है प्रियकृतम। मतलब हमें प्रसन्न कर, करने वालों में सबसे श्रेष्ठ वही है। और आगे भी, आगे का भी दस्तावेज हम लिख देते हैं, लिखित दस्तावेज है भगवान श्री कृष्ण का कि उससे ज्यादा प्यारा हमें और कोई नहीं होगा। भागवत में भगवान ने कहा कि ज्ञानी मेरा प्रियतम है। क्यों? बोले कि वही तो हमें दूध पिला पिला कर पालता है। यदि ज्ञानी हमारा समर्थन ना करे, हमारी सत्ता चित्ता आनंद रूपता सिद्धि ना करे, तो अज्ञानी लोग हजार भगते रहे, इससे क्या होगा? हाँ, इसलिए बोलते ज्ञानी प्रियतमो अतो माम ज्ञाने नासो विभर्ति माम। हम्म, हम्म, ठीक है। उसके बाद भगवान क्या बोलते हैं? <clears throat> भविता न च मे तस्मादन्यः प्रियतरो भूय। उससे बढ़कर प्यारा मेरा धरती पे कोई नहीं होगा। भगवान कहते हैं मैं उसका प्रेयसी बन जाता हूं और वो मेरा प्रियतम। हाँ, मैं प्रेयसी बनकर उससे प्रेम करूंगा, ये मेरा प्रियतर है। इसके बाद आगे कौन सा श्लोक है आगे? हाँ, सत्तरवां श्लोक है। हम्म, ठीक है, क्या है? सत्तर। हम्म, अध्येष्यते चाया इमं धर्म्यम संवादम आवयोः ज्ञान यज्ञेन तेनाहम इष्टास्यामिति मे मति। हम्म, जो पुरुष हम दोनों के इस धर्ममय संवाद का अध्ययन करेगा उसके द्वारा मानो ज्ञान यज्ञ से मेरा पूजन हो जाएगा, ऐसा मेरा मत है। भगवान बोलते हैं, हम्म, ऐसा मेरा मत है। यानी भगवान बोले कि भाई दूसरे को सुनना सुनाना, अब ऐसे तो वो भी मेरा प्यारा है जो हम दोनों के धर्म संवाद का अध्ययन करेगा, क्योंकि इसमें असली धर्म का वर्णन है। जो इसका अध्ययन करेगा उसकी बुद्धि में जो समझ आएगी उससे तो उसे, हम्म, क्या है, उसे क्या होगा, उसे ज्ञान तो प्राप्त होगा ही, और जो इसका अध्ययन करेगा उससे उसका ज्ञान यज्ञ संपन्न होगा, अध्ययन होगा यज्ञ और समझ बढ़ेगी, वो होगा ज्ञान। तो ज्ञान यज्ञ के द्वारा जैसे इंद्रियादि का यजन होता वैसे ही मेरा यजन होगा। और जो श्रद्धा करे और दोष निकाले, ठीक है ना, ऐसा नहीं दोष ना निकाले, ठीक है। इसके बाद कौन सा श्लोक है? इसके बाद है 71 श्लोक। क्या है? श्रद्धावानन सूयश्च शृणुयादपि यो नरः सो अपि मुक्ता शुभान लोकान प्राप्नुयात पुण्य कर्माण। हम्म? सो अपि मुक्ता। हम्म। क्या हुआ इसका अर्थ? कि जो श्रद्धावान और अदोषदर्शी पुरुष इस ग्रंथ का श्रवण मात्र भी करेगा वो भी संसार से मुक्त होकर पुण्य कर्मा पुरुषों के शुभ लोक को प्राप्त होगा। हम्म, इतना इसका महत्व है। हम्म, भगवान कहते हैं अर्जुन तुमने एकाग्र चित्त से मेरी बात सुनी है ना। देखो यहाँ भगवान कृष्ण ये संशय प्रकट करते हैं कि मैंने जो उपदेश दिया ये अनुगीता का बीज है। बाद में अर्जुन कहेगा कि मैंने एकाग्र चित्त से नहीं सुना तो भूल गया, तो बाबा हम भी उस हम भी उस समय योग युक्त थे सो हम भी भूल गए। नहीं <laughs> योग युक्त हम भी थे, इसलिए बोला <laughs> है ठीक है। तो अब आगे, आगे का कौन सा श्लोक है? आगे है बहत्तरवां श्लोक। क्या है? Seventy two. कच्चिद एतच्च श्रुतं पार्थ त्वयैकाग्रेण चेतसा कच्चिद ज्ञान सम्मोहः प्रनष्टस्ते धनंजय। हम्म, प्रनष्टस्ते धनंजय। हम्म, ठीक है। बहत्तरवां श्लोक क्या है? हे पार्थ, क्या तुमने मेरा ये उपदेश एकाग्रचित्त से सुना? क्या तुम्हारा अज्ञान जनित मोह नष्ट हो गया? इस श्लोक से यह सिद्ध होता है कि ज्ञान प्राप्ति के लिए निरुद्धावस्था की आवश्यकता होती, केवल एकाग्रता चाहिए है, और एकाग्रता के लिए पूर्ण जिज्ञासा आवश्यक है। इसलिए भगवान ने यह प्रश्न किया कि तुमने मेरा उपदेश एकाग्रता से सुना और क्या तुम्हारा मोह नष्ट हो गया? यही बात अध्याय दो के चौवनवें श्लोक में भी किया है कि समाधिस्थ स्थित प्रज्ञ के विषय के अर्जुन के प्रश्न से भी व्यक्त होती है कि स्थित स्थित प्रज्ञ असमाधिस्थ भी होता है, ठीक है। अर्जुन पहले और दूसरे अध्याय में स्वजनों को मारने में पाप और पूज-, पूज्य गुरुजनों के विरुद्ध खड़े होकर युद्ध करने में अपनी असमर्थता व्यक्त कर चुके हैं। इसलिए अध्याय एक के श्लोक 45 और अध्याय दो के श्लोक चार में उसने स्पष्टता युद्ध न करने की बात कही। अब भगवान ने उसकी एक एक शंका का समाधान कर दिया, तो अगला श्लोक में वो स्वयं स्वीकार करता है कि मेरा मोह नष्ट हो गया, हम्म, मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा, ऐसा, ठीक है। अर्जुन, हम्म, अर्जुन बोलेगा कि मेरा मोह नष्ट हो गया है, ठीक है। इसलिए इसमें क्या दिया, कश्चिद, हम्म, बोला ना, कश्चिद एतत् छुतम पार्थ त्वयि एकाग्रेण चेतसा जनन, मतलब तुम्हारा क्या, तुम्हारा ज्ञान सम्मोह प्रनष्ट हो गया। देखो सामान्य व्याकरण से प्रा के बाद ना होने से अड़ा हो जाता है, लेकिन इसके लिए एक विशेष सूत्र है जो कहता है कि जहां नष्ट का शकार मूर्धन्य शकार हो गया हो वहां ना का अड़ा मत बनाना। तो यहां प्रनष्टस, प्रनष्टस्ते धनंजय ठीक है, हैं? प्रण, प्रण, प्रणष्टस्ते ठीक नहीं है, ठीक है। हम्म? इसके बाद अर्जुन बोलते हैं, क्या क्या बोलते हैं, नष्टो मोहा स्मृतिर्लब्धा तत्प्रसादान मयाच्युत स्थितो अस्मि गत संदेहा करिष्ये वचनम तब। हम्म? कितनी बढ़िया बात बोली। हम्म? ठीक है, पचहत्तरवां, ये कौन सा श्लोक था? तिहत्तरवां श्लोक था। हम्म? ठीक है, ये तिहत्तरवां श्लोक था। हम्म? करिष्ये वचनम तब, क्या हुआ मतलब? अर्जुन बोला अच्युत आपकी कृपा से मेरा मोह नष्ट हो गया है और मुझे स्मृति प्राप्त हो गई, अब मैं संशय शून्य होकर स्थित हूं, अतः आपके वचनों का पालन करूंगा। यहाँ पर नष्टो मोहा और गत संदेहा दो विशेषण आए हैं। जब किसी भी प्रकार का संदेह या ज्ञान या कार्य मोह शेष है तब तक सिद्धा अवस्था हो ही नहीं सकती। अतः अर्जुन के इन शब्दों में से मालूम होता है कि सिद्धावस्था प्राप्त हो गई उसे, और उसे स्मृति अर्थात ब्रह्माकार वृत्ति है ना भी प्राप्त हो गई है। ठीक है, अभी ये श्लोक का अर्थ और आगे बताएंगे अपने अगले वीडियो में। ठीक है, कृपया इस वीडियो को लोगों को साझा करें आपस में। ठीक है, ओम शांति शांति शांति।